नमस्कार दोस्तों फिर से आप सबका स्वागत है हमारे चैनल All About Electronics में आज के इस वीडियो में मैं आपको दिखाने वाला हूँ कि नुवाटोन कंपनी का New Link Pro जो प्रोग्रामर होता है उसको ओफलाइन मोड में कैसे यूज किया जाता है Micro Controller को Programming करने के लिए हम Programmer को दो मोड में चला सकते है एक होता है Online Mode एक होता है ओफलाइन मोड, ओफलाइन मोड में हमें जो हमारा Programmer होता है वो Computer के साथ Connect रकना पढ़ता है फिर हम हमारा Micro Controller परा Board होता है उसको Connect करके हम Programming कर सकते है लेकिन offline mode के अंदर क्या होता है हमें computer का requirement नहीं रहता है जो भी program file होता है वो हम डाल सकते है programmer के अंदर और programmer को कई पे भी ले जाके micro controller के साथ connect करके उसमें direct programming कर सकते है यानि कि हमें computer का कोई requirement नहीं रहता है मेरे पास newton company का new link pro करके जो programmer होता है और इसका use करके हम कैसे offline programming करते है वो मैं आज बताऊंगा offline programming करने के लिए दो तिन method होता है SD card, USB और SPI flash आज की इस वीडियो में हम जो programmer होता है उसके memory के अंदर X file डाल के उसका कैसे use कर सकते है वो बताऊंगा तो offline programming करने का सबसे पहला step होता है offline file generate करना तो चलिए देख लेते हैं कैसे offline file generate होता है तो दोस्तों देखिए मैंने यहाँ पे new micro ICP programming tool को open कर लिया है अभी देखिए यहाँ पे मेरा जो programmer हो connect नहीं किया है तो यह disconnected देहा रहा है सबसे पहला step हम क्या करेंगे कि हमारा जो programmer है उसको connect करेंगे computer के साथ तो मैं यह connect कर लेता हूँ यह मैंने connect कर लिया अभी यहाँ से connect press कर लेता हूँ तो यह देखिए यह connect हो गया जहाँ पे जाके आपको आपका जो hex file है वो select कर लेना है मैंने यहाँ से मेरा hex file को select कर लिया है next step है आपको वो configuration बीट में जाना है setting के अंदर और जो भी आपका जो चीप है वो चीप का setting open करके पहले चीप को select कर लेना है और फिर इसके अंदर जो भी आपका चीप setting करना है वो आपको कर लेना है और okay कर देना है इतना हो जाने के बाद next step है यहाँ पर option दिया हुआ है यह option के उपर आप click करोगे तो आपको यह window देखने को मिल जाएगा यहाँ पर जो यह tick mark दिया हुआ है कि यह steps follow करता है programming के लिए वो है हम यहाँ से मैंने यहाँ पर offline programming है उसको select कर लिया है और erase wall चीप है उसको भी select कर लिया है ठाकि जब भी यह write करेगा new program तो पहले जो चीप है उसको erase करेगा पूरा का पूरा बाद में यह write करेगा तो यहाँ पर मैंने offline programming को select कर लिया है यहाँ पर offline programming के लिए दो तीन option दिया हुआ है जैसे कि आप उसको फाइल है offline का उसको password प्रोटेक्ट टेक रखना चाहते हो तो यह भी आप यहाँ से कर सकते हो इसमें limit का भी एक option दिया हुआ है यानि कि आपने जो एकसपाइल programmer के अंदर डाला हुआ है उसके जरीए आप कितना microcontroller को program करोगे सो दोसो तीन सो जीतना पर आपने सेट के आए उतनी बार program हो जाने के बाद यह आपको आगे programming नहीं करने देगा मैंने अभी कुछ select नहीं किया तो यह unlimited programming mode में है अभी यह auto programming mode क्या है कि आपको जैसे ही आपका circuit के साथ यह connect होगा इसका जो pin है interface का उसके जरीए तो यह तुरण programming को transfer कर देगा microcontroller के अंदर तो उसके लिए मैंने यहाँ पर auto programming select करके रखा है और इसका जो आयो वोल्टेज है बाइडिपोल्ट अभी 3.3 वोल्ट है कर में मेरा जो बोड है उसके साथ connect करूँगा तो फिर मैं यहाँ सेट कर पाऊंगा जो भी मुझे में दिखा रहा है अभी हम उसको okay कर देंगे कि यह देखिए हमारा programming offline flash okay करके आ गया है यानि कि हमारा जो offline programming flash है वो जन्रेट हो गया है अभी जन्रेट है या फिर वो क्या है वो मेच करना है तो इसके लिए भी इसमें option दिया हुआ है यह जो file data दिखा रहा है वो हमारा hex file जो मैंने लोड किया उसका दिखा रहा है अगर मैं offline flash के अंदर जाओंगा तो उसके अंदर भी यह data दिखाएगा यानि कि offline flash है उसके अंदर क्या पड़ा हुआ है वो भी इसमें दिखा रहा है और यहां पर लिखके आ रहा है file match यानि कि जो मारा hex file है उसके साथ यह offline file है वो match कर रहा है अभी में यह file match के उपर क्लिक करूँगा तो भी दिखाएगा यह the message so that this piece of binary data from devices match with the corresponding file data तो यह offline file मेरा programmer के अंदर store हो गया है अभी मुझे खाली क्या करना है जो भी मेरा microcontroller है उसका जो programming का पीन है उसके साथ मेरा जो programmer है उसका पीन कनेक्ट करूँगा तो directly program उसमें shift हो जाएगा यहाँ पर एक info का टेप दिया हुआ है उसके उपर क्लिक करके आपने कितनी बार program का try किया है कितनी बार आपका फेल हुआ है अपने जितनी बार ट्राइग किया वह success हुआ तो यहाँ पर आ जाएगा आपने जो भी setting रखा है वह setting भी यहाँ पर display करेगा तो यहाँ से आप देख सकते हो कितनी बार programming गरा हुआ है जब भी आप यह programmer को वापस connect करोगे इसके साथ तो यह data यहाँ से fetch कर लेगा next step हमारा है बस connect करना है हमें microcontroller के साथ और वह वहाँ पर जो फाइल है उसको प्रोग्राम कर देगा microcontroller के अंदर तो देखिए दोस्तों मैंने यहाँ पर एक circuit ले लिया है जो कि नुवा टॉन और मैं यहाँ इस टैप का एक connector यूज़ कर रहा हूँ प्रोग्रामिंग करने के लिए अभी यह connector को मैं इसमें connect कर देता हूँ यह connector को connect कर दिया अभी इसमें मैं कोई अलग से power supply नहीं दूँगा यह जो बोड है उसको मैंने power supply दिया हुआ है इसके साथ जैसे मैं यह attach करूगा तो इसको भी power मिल जाएगा और यह active हो जाएगा बात में यहाँ पर एक button दिया हुआ है वो button को मुझे प्रेस करना है और प यहाँ पर जो button है उसको मैं प्रेस कर रहा हूँ यह देखिए program circuit में चला गया है उसका LED वो blink कर रहा है और programmer में यहाँ दो LED दिया हुआ है तो दूसरा नंबर का LED है उससे हमें पता चलता है कि वो program successful रहा या फिर नहीं रहा यह light अगर blink कर रहा है तो उसका मतलब है कि यह program successful नहीं है पर यह light अगर stable है तो उसका मतलब है कि प्रोग्राम successful हो गया है तो इस तरीके से हम यह circuit को हमने program कर लिया है विताओट computer है ठेंक यू